नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Supriya Dutta और आज इस vedio में आप लोगों से एक पुरुष बांझपन का एक केस शेयर करने वाला हूं, जो कि सिर्फ दो महीना Homeopathic treatment की मदद से पूरी तरह ठीक किया जा चुका है। तो चलिए हम लोग vedio को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये जो पेशेंट है इन्हें Retrograde Ejaculation की शिकायत है, यानी इनका जो वीर्य है वो बाहर नहीं निकलता है संभोग के दौरान, और ये वीर्य सीधा यूरिनरी ब्लैडर में चला जाता है, यानी पेशाब की थैली में चला जाता है यूरेथ्रा की तरफ जाने की बगैर। और इसका ऊपर मेरा एक सेपरेट vedio ऑलरेडी अपलोडेड है यूट्यूब पे, आप उस vedio को भी चेक कर सकते हो। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से भी चेक कर सकते हो। वहां मैं Retrograde Ejaculation को एकदम सरल भाषा में समझाया हूं कि Retrograde Ejaculation क्या होता है, कैसे होता है, इसका क्या कॉजेस है, एकदम डिटेल में बताया हूं। तो आप उस vedio को भी एक बार बिल्कुल चेक करें। यहाँ पर मैं सिर्फ केस शेयर करने वाला हूं। तो ये जो पेशेंट है इनका शादी को हुए तीन साल हो चुके थे और इनको अभी तक अपना कोई बच्चा नहीं हुआ था। इनको इरेक्शन वगैरह सब कुछ प्रॉपरली आया करता है, लेकिन इनका जो सीमन है वो पेशाब की थैली में चला जाता है, जिसके कारण इनका जो सीमन है वो बाहर नहीं निकल पाता है। और जाहिर सी बात है कि अगर सीमन बाहर नहीं निकलेगा तो इनका जो वाइफ है वो कंसीव भी नहीं कर पाएगी। अब इस प्रॉब्लम के लिए मेरा ये पेशेंट बहुत जगह से अपना ट्रीटमेंट लिया है, एलोपैथिक, आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक सब कुछ ट्राई हो चुका था, लेकिन इनका जो प्रॉब्लम है वो वैसा का वैसा ही रहा। एट लास्ट ये पेशेंट मेरे पास आए आज से दो महीना पहले Retrograde Ejaculation का प्रॉब्लम को लेकर, और हमने पहले ही इनका ब्लड शुगर का लेवल को चेक करवाया, क्योंकि ये डिसऑर्डर उन्हीं लोगों को ज्यादा होता है जिन लोगों को डायबिटीज या ब्लड शुगर है। बट मेरा इस पेशेंट को ब्लड शुगर था नहीं, his blood sugar level was completely normal. अब होम्योपैथी में हम लोग इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं, क्योंकि होम्योपैथी में तो रोग के नाम पर आज तक कोई मेडिसिन बनी नहीं है। और मुझसे पहले जिन होम्योपैथ के पास से ये अपना प्रॉब्लम के लिए ट्रीटमेंट ले रहे थे, उन डॉक्टरों ने इनका ऊपर हर तरह की वो दवाइयां ट्राई कर चुके थे जो कि यौन समस्या में होम्योपैथी में यूज की जाती है, लेकिन उन मेडिसिन से इनका प्रॉब्लम में वन परसेंट भी फर्क नहीं पड़ा था। तो हमने इनका एक प्रॉपर केस टेकिंग किया, जो कि एक क्लासिकल होम्योपैथ करते हैं, और केस टेकिंग के बाद जो ड्रग इनका कॉन्स्टिट्यूशन निकला वो था सल्फर, और हम लोगों ने सल्फर को जीरो बाई वन से शुरू किया और हर महीना इसका पोटेंसी को बढ़ाते गए। और सल्फर के साथ में हम लोगों ने कैलेडियम नाम का एक जनरल मेडिसिन भी हम लोगों ने इन्हें थर्टी पोटेंसी में देते रहे। और आज तकरीबन दो महीना बाद इनका प्रॉब्लम कैसा है, इन्होंने अपना प्रॉब्लम के रिगार्डिंग मुझे व्हाट्सएप पे क्या लिखा है आप पढ़ सकते हो। तो जो प्रॉब्लम इतने सालों से सही नहीं हो पाया, उसी प्रॉब्लम को हम लोगों ने सिर्फ दो महीना प्रॉपर Homeopathic treatment की मदद से पूरी तरह ठीक कर दिए। और अब ये पेशेंट संभोग के दौरान बड़ी आसानी से इजैकुलेट कर पाते हैं और होपफुली इनका वाइफ अब कंसीव भी कर पाएगी। तो दोस्तों, आपने इस vedio में देखा कि कैसे एक सटीक Homeopathic treatment की मदद से इतना गंभीर समस्या को ठीक किया जा चुका है। जो काम एक बड़े एंड्रोलॉजिस्ट ठीक नहीं कर सके, वही काम हमारे Homeopathic treatment की मदद से बड़ी आसानी से ठीक हो गया। और मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना है कि आप लोगों में से ऐसे बहुत लोग हैं जो कि पुरुष बांझपन की समस्या से जूझ रहे हैं, ओलिगोस्पर्मिया जैसी कंडीशन से जूझ रहे हैं, तो उन लोगों को घबराने का बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। होम्योपैथी में हम लोग both male and female infertility को बड़ी आसानी से ठीक कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको एक क्लासिकल होम्योपैथ की जरूरत पड़ेगी जो कि आपका केस को टेक ओवर कर सके। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आएगी और मेरा ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए लाभकारी साबित होगी। और इसी तरह मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरा YouTube channel Homeo Care Tips को लाइक करें, शेयर कर, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। So thank you very much and have a good day.